नमस्कार, मैं शिखा आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूं हमारे इस विशेष कार्यक्रम kaatyayani special में। दर्शकों, ईश्वर का सानिध्य हर कोई प्राप्त करना चाहता है, उनके दर्शन हर कोई चाहता है, लेकिन मन में यही सवाल आता है कि क्या वाकई में ईश्वर हैं और यदि हैं तो वो हमें दिखाई क्यों नहीं देते। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं गुरु prabhu dayal शर्मा जी। तो चलिए कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं, साथ ही उनका स्वागत करते हैं। नमस्कार गुरु जी।
नमस्कार।
गुरु जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस विशेष कार्यक्रम में।
धन्यवाद।
गुरु जी, आपसे भी जानना चाहूंगी कि हर कोई व्यक्ति चाहता है कि उसे ईश्वर के दर्शन प्राप्त हो, ईश्वर की कृपा प्राप्त हो, ईश्वर का सानिध्य प्राप्त हो। हर कोई इसी खोज में भटकता रह जाता है कि ईश्वर हमें दिखाई क्यों नहीं देते और यदि हैं भी तो हमें दिखाई क्यों नहीं देते, दर्शन क्यों नहीं देते। आपसे जानना चाहती हूँ कि यदि ईश्वर वाकई में है तो हमें दिखाई क्यों नहीं देते, दर्शन क्यों नहीं देते?
सर्वप्रथम मनुष्य योनि जो है वो ही सक्षम है उस परमात्मा की प्राप्ति के लिए। यूं तो चौरासी लाख योनियां हैं, उन्हें मनुष्य योनि जो है वही सर्वोत्कृष्ट मानी गई है, क्योंकि इसी के द्वारा वो परमात्मा को प्राप्त कर सकता है जिसका कि वो अंश है। यूं तो प्राणी मात्र जो है संसार में सभी उस परमात्मा के अंश हैं, लेकिन जो योग्यता और जो क्षमता जो है वो इसी योनि को, मानव योनि को प्राप्त है। तो आपका प्रश्न है कि वो परमात्मा है या नहीं है। परमात्मा है, हमारे गुरु महाराज ने स्वयं लिखा है, परमात्मा एक शक्ति है, एक पावर है, उसका न कोई नाम है न रूप है, जिसने जो नाम रख लिया वही ठीक। तो परमात्मा जो है एक शक्ति रूप में सर्वत्र है, यत्र तत् सर्वत्र वो परमात्मा ही है, और कुछ है ही नहीं संसार में। ईशावास्य इदम सर्वम यत् किंच जगत्याम जगत, ये संसार उस परमात्मा से ओतप्रोत है, आच्छादित है ये संसार उस परमात्मा से। तब हम हर जीव मात्र उसका अंश है, वो अंश उस अपने अंशी से मिलना चाहता है, परंतु प्रकृति में रहने के कारण वो परमात्मा को भूल गया, यहां पर अज्ञान में आ गया। दो ही तत्व हैं, एक ओर है प्रकृति तो दूसरी ओर है पुरुष।
जी।
प्रकृति जड़ है, पुरुष चेतन है। जड़ में जो है अंधकार है, अज्ञान है, इधर प्रकाश है, ज्ञान है।
तो वो ज्ञानवान था, उस परमात्मा जो है आनंद स्वरूप है, ज्ञान, परमात्मा ज्ञान है, सब कुछ है, उसके अंश में वही सब चीज़ होनी चाहिए। ईश्वर अंश जीव अविनाशी, तो सर्वत्र सब कुछ उसमें है, लेकिन प्रकृति के संपर्क में आने के पश्चात वो भूल गया उसको।
जी।
भगवान स्वयं गीता में यही कहते हैं, ये ममाई वांशो ईश जीव लोके, ये सब सर्वत्र संसार जो है वो मेरा ही अंश है, ममई अंश है। तो वो जीव जो है वो मेरा अंश है, लेकिन प्रकृति के संपर्क में आने के पश्चात यहाँ पर मन सहित पाँचों ज्ञानेंद्रियों के आकर्षण में आ गया है, तो वो उससे आकर्षण से हट नहीं पाता है। संत महापुरुष जो हैं वो ईश्वरवती होते, ईश्वर स्वरूप होते हैं। वो उसको जो इधर उसका अटेंशन डाइवर्ट थी उसको इधर करते हैं, फिर चेतन तक चेतना जागृत करते हैं उसकी कि तुम तो उस परमात्मा के अंश है, तुम भूले वो ममैव अंश है, भगवान स्वयं कहते हैं मेरा अंश है वो, लेकिन यहाँ पर वो भूल गया उसको। संत याद दिलाते हैं उस परमात्मा के। परमात्मा है निश्चित रूप से। एक उदाहरण दो मैं आपको।
जी।
ये नारद जी जो थे, जबकि इंद्र से परास्त हो गए हिरण्यकश्यप, तो उनकी पत्नी थी, तो उनको इंद्र अपने साथ लिए जा रहे थे, कयाधु उनका नाम था। तो वो बड़ी दुखी थी। उधर नारद जी आ गए। नारद जी ने कहा कि ये आप क्या कर रहे हैं कि इस अबला को आप लिए जा रहे हैं, आप तो इतने धर्मज्ञ हैं, ये क्या कर रहे हैं आप? कि नहीं, मेरी कोई गलत विचार नहीं है इसके प्रति, पर इसके गर्भ में एक राक्षसी उत्पन्न होगा, उसको मैं मारना चाहता हूं, क्योंकि संसार जो है राष्ट्र में त्रस्त हो रहा है। बोले नहीं, इसमें भगवान का भक्त है, तो आप मेरे आश्रम पे इनको छोड़ दीजिए। भगवान की कथाएँ रोजाना सुनती रहती थी कयाधु। तो उन्होंने एक दिन पूछा कि क्या ईश्वर है? न कहा है। जैसे कि मेहंदी होती है, उसके पत्ते में लाली होती है, हर पत्ते में लाली है, लेकिन आप हजारों टुकड़े उसके कर लें दिखलाई नहीं देगी। एक पद्धति विशेष से उसको हम पीसते हैं, लगाते हैं अपने अंगों पर, कुछ समय बाद वो लाली दिखलाई देती है। ऐसे ही ईश्वर इसी तरह संसार में व्याप्त है। एक पद्धति विशेष से ही जो गुरु द्वारा प्रदत्त होती है, उससे ही वो सक्षम होता है उस ईश्वर को देखने का, उसका अनुभव करने का, उसको सर्वत्र देखने का कि अरे तो वो तो हर एक प्राणी मात्र में वही और कुछ है ही नहीं यहाँ पर। तब उसकी दृष्टि खुलती है।
भगवान के समक्ष जाकर के जब वो स्वयं भगवान है और उधर अर्जुन है, जो नर स्वरूप है, वो नहीं पहचान पा रहा है। तो भगवान कहते हैं, तुम मेरी विभूतियों को तुम जानते नहीं हो, क्या है कहने? कि मैं कैसे जानूं कि ज्ञान मैंने पहले दिया था सूर्य को, उसके बाद मनु इक्ष्वाकु इत्यादि राजाओं को दिया, अब वही ज्ञान तुझे दे रहा हूँ मैं। उन्हें आपकी क्या कह रहे हैं? मेरा आप समवयस्क हैं, मित्र हैं, सब कुछ है, और आप ये कैसे कि मेरे तेरे बहुत जन्म हुए हैं। मैं जानता हूँ, तू नहीं जानता है। जीव अल्पज्ञ है, परमात्मा सर्वज्ञ है, इसलिए अल्पज्ञ सर्वज्ञ कैसे पहचाना? फिर वो आश्चर्यान्वित होता है, पूछता है भगवान कैसे जानूं मैं आपको? जब जिज्ञासा बढ़ती चली जाती है तब वही भगवान कहते हैं कि तू इन नेत्रों से मुझे नहीं देख पाएगा। दिव्यम ददामि ते चक्षु पश्य में माम ऐश्वर्यम, तुझे मैं दिव्य चक्षु दे रहा हूं, तब तू देख पाएगा। तो भगवान कहते ही नहीं, गुरु कहते ही नहीं, उस दृष्टि को देते हैं जिससे वो देख पाए। आँखें वही रहेंगी, सब कुछ वही रहेगा, लेकिन देखने का नजरिया बदल जाता है फिर मनुष्य का। सब दृष्टि वही है, सब कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन दृष्टि बदल गई, कुछ नजरिया बदल गया, दिव्य चक्षु वही हो गए, और उनसे देखता है कि हर एक सर्वत्र वही परमात्मा, सब घट मेरा साइया खाली घटना को। तो वो इस तरह से वो जब उसकी पद्धति विशेष को हम अपनाएँगे, वही साधना गुरु द्वारा प्रदत्त कोई पद्धति विशेष होती है।
जी।
हर जितने भी प्रणालियाँ हैं उधर भगवान की तरफ चलने की, उन सब में कोई न कोई पद्धति विशेष अवश्य रहती है, जिसके द्वारा वो उस पद्धति से आगे बढ़ते हैं और वहाँ तक पहुँचते हैं।
जी गुरुजी, गुरुजी कहा तो ये भी जाता है कि अगर ईश्वर के और करीब जाना है, ईश्वर के दर्शन करने, सानिध्य प्राप्त करना है तो संतों के शरण में जाना चाहिए, गुरु के शरण में जाना चाहिए।
हाँ, वो आवश्यक इसलिए है कि उन्होंने उसे जाना है।
जी।
हमारे गुरु महाराज ने यही लिखा है, अभी तुमने ईश्वर देखा नहीं है, इसलिए उनके समक्ष पहुंचो जिन्होंने उसे देखा है, जिन्होंने उसका अनुभव किया है, तुम्हें भी दिखला देंगे। जैसे कि ये मुसलमान भाइयों के ईद होती है तो जब तक चाँद नहीं दिखाई दे तब तक ईद बनती नहीं है।
जी।
तो वो लोग किसी ने जाकर के बहुत ऊंचाई से जाकर के किसी वृक्ष पे जाकर के चाँद को देख लिया, वो खुशी के बारे उछलता है कि मैंने देख लिया। लोग कहते हैं नहीं अभी नहीं दिखाई दे रहा है। तो एक समझदार व्यक्ति को अपने साथ लाता, चलो मैं दिखलाता हूँ, तो वो अपने साथ ले जाता है और वहाँ जाकर जिन्होंने जहाँ जाकर के उसने देखा उसको उसी पोजीशन में ला करके उसे खड़ा करता अपने साथ, और वो कहता देखो मेरी दृष्टि में दृष्टि डाल करके देखो, इन वृक्ष के इन पत्तों के उधर जाकर के चंद्रमा है, देखो।
तो वो अपनी दृष्टि में ही कहता है, मेरी दृष्टि में दृष्टि डालो, तब तुम्हें दिखलाई देगा। तब वो ऐसे ही करता है और वो भी देख लेता है। ऐसे ही एक पद्धति विशेष से ही वो आगे बढ़ाते हैं कि इस इससे ऐसे तुम, ऐसे मैंने प्राप्त किया था, तू भी प्राप्त करेगा, तेरे अंदर भी वही चीज़ है जो मेरे अंदर है शरीर में, तो उससे तू भी प्राप्त कर सकता है, असंभव नहीं है कुछ भी। मनुष्य योनि इसीलिए है तो सब कुछ होगा, सर्वत्र है परमात्मा। लेकिन देखने का नज़रिया है अलग अलग तरह है, तरीके हैं लोगों के, उससे उसी उस रास्ते हैं। नदियाँ एक, घाट बहुत तेरे घाट बहुत हैं, लेकिन नदी तो एक ही, जल एक ही है सब कुछ।
जी बिल्कुल। जी बिल्कुल गुरुजी। गुरुजी कहीं ना कहीं ईश्वर तो हर जगह विराजमान है, कहीं ना कहीं हमारे अंदर भी, ये भी कहा जाता है कि हमारे खुद के अंदर भी विराजमान है।
सर्वत्र वो हाँ ईश्वर सर्वभूतानाम हृदय से अर्जुन तिष्ठति। हे अर्जुन, वो परमात्मा जो है, जीव मात्र के हृदय में वो अवस्थित है।
जी।
जीव मात्र का हृदय उस परमात्मा एक छोटा सा मंदिर है, उसमें वो विराजमान है, उसमें रहता है।
गुरुजी ऐसा भी कहा जाता है कि गृहस्थ आश्रम में ईश्वर के दर्शन नहीं हो पाते।
गृहस्थाश्रम में ईश्वर के दर्शन अधिक सुलभ हैं, क्योंकि गृहस्थ लोगों के पास और विशेषकर आजकल के वातावरण में लोगों के पास समय बहुत कम है और वो समय की कीमत जानते हैं।
जी।
जितना व्यस्त मनुष्य होगा, अगर वो दस मिनट भी इसके लिए डिवोट करता है, it is more than sufficient, वो उसके लिए कुछ असंभव नहीं है। और जो संन्यासी लोग हैं, क्रिटिसाइज नहीं कर रहा हूँ मैं किसी को भी, उनके पास समय बहुत है, लेकिन वो समय उसमें लगाते हैं, बहुत कुछ लग, करते हैं वो भी, लेकिन गृहस्थों के लिए अधिक सुलभ है। हमारे गुरु महाराज ने तो वो पद्धति बतलाई हम आप हम सबको लिए कि वो तुम्हारे लिए अधिक सुलभ है, तुम्हारे पास समय कम है, उस टाइम को डिवोट कर दो उसके लिए।
जी।
जैसे कि आप 23 घंटे, आप 24 घंटे होते हैं, 23 घंटे घर गृहस्थी के कार्य खूब करिए और अपनी duty is worship, that I also accept it, तो आप उसे मानिए ठीक है, लेकिन आधा आधा घंटा उस परमात्मा के समक्ष बैठ जाइए।
जी।
जैसे बालक माँ, बालक माँ के सामने बैठ गया, कुछ नहीं करना, कुछ नहीं है, बैठ जाइए उसके सामने, बस उस और ये संसार को भूल जाइए उस समय के लिए, तो आप उस स्थिति में पहुँच जाएँगे। वो स्थिति है परमात्मा ध्यान गम्य है। जो गहरे ध्यान में जाएँगे और उतने ही धीरे धीरे उसका वो एक नजर आने लग जाएगा आनंद।
गुरुजी जैसा कि आपने कहा कि परमात्मा को अगर हमें पाना है तो हमें ध्यान करना होगा। गृहस्थ जीवन में तो आजकल किसी के पास समय ही नहीं है ध्यान करने का, फिर वो ईश्वर को कैसे पाएँगे?
फिर मैंने वही कहा कि कम से कम दस मिनट का समय है, हर आदमी के पास समय है।
जी।
ये तो लेम एक्सक्यूज है कि उसके पास समय नहीं है। देखिए बात यह है कि हर आदमी जाता है, क्लब भी जा रहे हैं, पिक्चर भी देख रहे हैं, तीन घंटे की पिक्चर देखने के लिए हमारे पास समय है। ये तो एक बहानेबाजी है कि हमारे पास समय नहीं है।
जो where there is a will there is a way, जो अगर चाहेगा तो रास्ता है और उसमें बैठे हम परमात्मा के सामने और होगा।
गुरुजी, आपसे जानना चाहूँगी कि यदि आज के डेट में परमात्मा से मिलना है, ईश्वर के दर्शन प्राप्त करना, उनका सानिध्य प्राप्त करना है, तो क्या विधि है, कैसे उनके दर्शन प्राप्त करें?
वही चीज है कि उसके लिए यह है कि किसी जानकार मनुष्य के पास जाना पड़ेगा।
जी।
जानताम संगमे मय, ऋग्वेद का मंत्र है कि जानकार मनुष्यों के समक्ष पहुंचो, तुम्हें भी जना देंगे वो। तो जानकार मनुष्य उसके पास पहुँचेंगे, हमने वो विद्या भी सीखी नहीं। Let us go in front of him, he will teach us. वो हमें बतलाएँगे और बतलाते वो।
जी बिल्कुल गुरुजी। गुरुजी इस विषय पर आपसे और बात करना चाहूँगी, लेकिन फिलहाल वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का। तो दर्शकों, फिलहाल वक्त हो चला है एक छोटे से ब्रेक का। देखते रहिए हमारे खास कार्यक्रम kaatyayani special. ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा विशेष कार्यक्रम kaatyayani special. गुरुजी अपनी चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। जैसा कि आपने कहा कि ईश्वर सर्वत्र है, हर जगह विराजमान है, कण कण में वास करते हैं। अगर उन्हें उनके दर्शन पाना है तो ध्यान कर लें, उनके दर्शन अपने आप ही प्राप्त हो जाएँगे। आपसे जानना चाहूँगी कि यदि ईश्वर हमारे अंदर विराजमान है तो फिर मृत्यु क्यों होती है, जन्म और मरण क्या है, इसके बारे में बताएँ कुछ।
ठीक कहा आपने। आत्मा जो है वो न मरता है न मारा जा सकता है, न हन्यते हन्यमाने शरीर है।
जी।
ये शरीर जो हन्यमान है, आत्मा तो अजर अमर अविनाशी है, क्योंकि उस परमात्मा का अंश है। ये तो प्रकृति द्वारा प्रदत्त शरीर है, ये तो आएगा और जाएगा। पुराने वृक्ष सूख से चले जाते हैं, नए वृक्ष उगते चले जाते हैं। तो मृत्यु आत्मा की नहीं होती है, मृत्यु शरीर की होती है, दूसरा शरीर प्राप्त होता है, प्रकृति का नियम है। तो आत्मा जो है वो है अजर अमर अविनाशी, शरीर नहीं है। शरीर तो मरण धर्मा है ही, और वो तो मृत्यु को प्राप्त होगा ही। हमारे परम पूज्य गुरु महाराज कहा करते थे, मौत क्या है जमाने को समझाऊं क्या, कि रास्ते में मुसाफिर को नींद आ गई। जैसे किसी को निद्रा आ गई, मृत्यु की बात हो गया, वो आंख खुल गई, जीवन। मृत्यु जो है वो आत्मा की नहीं होती है। आत्मा तो अवध्य है, न आत्मा को मारा जा सकता है, न काटा जा सकता है, न भिगोया जा सकता है। सब कुछ आप गीता में आपने पढ़ाई होगा, वही है।
वो तो एक तत्व है जो कि कभी विनाश को प्राप्त ही नहीं होता है, शरीर का नाश होगा जो, क्योंकि शरीर प्रकृति से प्राप्त हुआ है, प्रकृति का वो हर समय उसमें परिवर्तन हो रहा है, परिवर्तनशील है। तो हमारे कभी बाल्यावस्था भी रही थी, कभी फिर जाकर के युवावस्था भी आई, प्रौढ़ावस्था आई, वृद्धावस्था आ गई, और उसके पश्चात किस्सा खत्म। जैसे बीज का उगना हुआ, बड़ा हुआ, पुष्पित हुआ, फल आए, फल उसके बाद में गिर गए, किस्सा खत्म हुआ उसका।
आपसे जानना चाहूंगी कि योग जो है वो कितना फायदेमंद होता है, वो कितना हमें ईश्वर के और करीब लेके जाता है।
ऐसा है कि योग शब्द का अर्थ लोग कुछ गलत समझते हैं।
जी।
योग का मतलब होता है मिलाप, मिलना। जैसे दो दो चार होते हैं ना, इस तरह से ही आत्मा जो है, हमारे अध्यात्म जो है, वो आत्मा उस परमात्मा का अंश है, उसका योग उस परमात्मा से हो, बस वही योग है।
जी।
और उस योग के लिए आवश्यकता यह है कि हम उस पद्धति को जाने। उसके योग चित्त वृत्ति निरोध है, चित्त की वृत्तियों का निरोध ही योग है। अब वो परमात्मा के हम योग कैसे करें, वही मैंने बताया कि उसकी पद्धति है, हर हर महापुरुष ने पद्धति बतलाई है। उस तरह से हमारे गुरु महाराज ने बताया कि एक ध्यान गम परमात्मा है, बस उस ध्यान में, गहरे ध्यान में जाइए, उससे योग होता चला जाएगा, उससे मिलाप होता चला जाएगा, हम उसमें मिलते चले जाएंगे।
जैसा कि आपने कहा कि ध्यान करें।
बस दो चीजें होती हैं।
जी जी जी।
वो महापुरुष कहा करते थे पंडित जी महाराज, वो कहते हैं कि ईश्वर से मिलना या गुरु से मिलना बात हो रहा है, गुरु में मिलना बात दूसरी है।
जी।
गुरु से मिलना तो अभी एक बाह्य वातावरण हुआ, जैसे आप मिल रहे। गुरु में मिलना क्या है? वही ईश्वर में मिलना है। जीव उसमें लय हो जाए, अपने को लीन कर दे उसमें जाकर के। अभी तो वो बाह्य वातावरण रहा, बाह्य सत्संग रहा कि हम बात कर रहे हैं, उनसे प्रणाम भी किया, उनका आशीर्वाद भी प्राप्त किया, अपनी व्यथा कथा कही, उन्होंने भी कुछ समाधान किए, हो गया। लेकिन वो अभी ईश्वर से मिलना हुआ है। ईश्वर में मिलना क्या है, गुरु में मिलना क्या है? अपने अहम को गुरु के अहम में विलीन कर देना, अपनी समस्त इच्छाएं गुरु की इच्छाएं में मिला दे।
जी।
एक महात्मा कहा करते थे, हमारी तो हमेशा मनचाही होती है। एक जिज्ञासु ने पूछा कि मनचाही कैसे होती है आपकी? कि हम तो अपनी समस्त इच्छाएं ईश्वर की इच्छा में विलीन कर चुके हैं।
जी।
जो ईश्वर की इच्छा होती है वो हमारी इच्छा होती है, इसलिए मनचाही होती है। तो वो स्थिति प्राप्त होती है महापुरुषों के सानिध्य।
जी।
उसी के लिए साधना है, वही हमें जीव मनुष्य मात्र को करनी चाहिए। पद्धतियाँ अलग अलग हों, सब उधर ही जाते
गुरुजी, जैसा कि आपने कहा कि किसी संत महात्मा या महापुरुष के सानिध्य में जाए तो ईश्वर के करीब और जाते हैं, ईश्वर के साक्षात हमें दर्शन हो जाते हैं। ऐसे गुरु की खोज किस प्रकार करें, ऐसे गुरु कहाँ मिलेंगे हमें?
खोज अपने मन में अगर जिज्ञासा होगी, जैसे जैसे जिज्ञासा बढ़ती चली जाएगी, बस हम पहुँच लेंगे उस जगह पर। हम अपनी कल्पनाओं के बस उस भावना में डूबते रहे तो प्राप्त नहीं होगा।
गुरुजी, एक सवाल और करना चाहूँगी। जैसा कि आपने कहा कि ध्यान के माध्यम से हम ईश्वर के दर्शन कर सकते हैं, ध्यान किस प्रकार करें कि हमें ईश्वर के दर्शन हो जाएँ?
ध्यान ध्यान तो हर चीज़ के लिए आवश्यक है। जैसे आपके पुस्तक आपके सामने रखी है, ध्यान कहीं और है, हमको और कहीं से आवाज़ आ रही है तो आँखें देख ज़रूर रही हैं, लेकिन अभी ध्यान उधर गया नहीं, हम पढ़, सरसरी निगाह से पढ़ते चले गए, लेकिन वो समझ नहीं आया। ध्यान गम्य तो हर चीज़ है। जिस किसी काम को आप अरे बड़े ध्यान से नहीं कहा, हम सड़क पर जा रहे हैं, गिर पड़े, चोट लग गई, आँखें तो खुली थी, लेकिन कहीं से आवाज़ आ रही थी, उसमें कोई सुरीला संगीत आ रहा था, उसकी तरफ़ हमारा आकृष्ट हो गया मन, है? तो वो कानों की तरफ़ चला गया। मन जिस इंद्रिय पर जाएगा वही कार्यरत हो जाएगी। तो आँख खुली भी है, लेकिन मन जो है हमारी कर्ण इंद्रिय पर है, तो बस जा करके वो ठोकर लग गई, गिर गए। तो मतलब यह है मेरा कि वो इंद्रिय जितनी भी हैं वो सब बाह्य है, उनको अंतर्मुखी करना है, तभी वो ध्यान के उस चीज़ को। जब तक इंद्रियाँ अंतर्मुखी नहीं होंगी तो वो अपने अपने कार्यरत हो जाएँगे जाकर के। वही चीज़ है।
कहीं ना कहीं यदि पाँचों इंद्रियों को नियंत्रण में करें तभी हम ध्यान भी लगा सकते हैं, और ध्यान लगाएँगे तभी ईश्वर के दर्शन भी होंगे।
वो असल में इंद्रियाँ नियंत्रण में हमारे में हो ही नहीं सकती हैं। अर्जुन जैसा महापुरुष और वीर पुरुष वो यही कहता है कि हे भगवान, मन बड़ा चंचल है। चंचलम मैंने कृष्ण प्रमात बलभद्रम तस्याहम निग्रह मन्ये वायु दुष्करम। वायु को नियंत्रित किया जा सकता है, लेकिन मन नियंत्रण में नहीं। कैसे होगा? उसके लिए दो चीज़ें हैं, बस अभ्यास और वैराग्य। अभ्यास वैराग्याभ्याम तन निरोध है। चित्त की वृत्तियों का निरोध जो है अभ्यास और वैराग्य से होगा। हम गुरु द्वारा प्रदत्त कोई साधना हमें बतलाई गई है, नित्य प्रति अभ्यास करेंगे। अभ्यास करते करते हमें दिखलाई देगा कि रामकृष्ण परमहंस लिखते हैं कि जैसे जैसे पूर्व की ओर चलोगे ना तो पश्चिम अपने आप छूटता चलाएगा। ऐसे ही हम परमात्मा की तरफ़ गुरु द्वारा प्रदत्त पद्धति से आगे बढ़ते चलेंगे तो संसार के प्रति जो आकर्षण हमारा इतना अधिक था उसमें कमी आने लग जाएगी।
उस मार्ग के पथिक को धीरे धीरे वो उधर चला जा रहा है धीरे धीरे वो सब छूटता जा रहा है। ये सब होगा।
गुरुजी, जैसा कि आपने कहा कि सिर्फ वैराग्य ही है एक माध्यम है जिसकी वजह से हम अपने पांचों इंद्रियों को नियंत्रण में ला सकते हैं।
वैराग्य का मतलब ये नहीं है कि हम घर गृहस्थी छोड़ करके और जंगलों में चले जाएं मन से, कि जो कुछ भी हमें प्राप्त हो रहा है संसार में, हम खा पी रहे हो, जो कुछ भी हमें प्राप्त हो रहा है वो देने वाला वो हम अपने साथ नहीं लाए तो न ले जाएंगे साथ। वो भावनाएं जो हैं वो हमारे अंदर सदाई सदाई परिपक्व होते चली जाएंगे, तब हम उस स्थिति को पहुंच जाएंगे। मन से होता है उसे। कोई और विशेष प्रवेश से या अपने वेशभूषा बनाने से नहीं होगा वो सब। मन से।
कहीं ना कहीं मन से अगर चाहेंगे तो ईश्वर के दर्शन भी हो जाएंगे।
मन ही तो सब कुछ है। मन एव मनुष्याणाम कारणम बंध मोक्ष हो, बंधन और मुक्ति का कारण वही है।
लेकिन गुरुजी, जैसा कि आपने कहा कि मन तो हमेशा ही चंचल रहता है, मन तो हमेशा ही भटकता रहता है।
तो वो होगा। हाँ, आप ठीक कह रही हैं, बिल्कुल चंचल है, सभी का होता है, लेकिन जब तक हम जितना जितना अभ्यास करेंगे उसके लिए आएगा, धीरे धीरे आएगा वो धीरे, बस उस अपने आप आएगा धीरे धीरे। अभी वो, वो मन जो है रसिक है, उसको अभी इधर का रस था दिखलाई दे रहा था उसमें। शनई शनई जब के किसी महापुरुष के सानिध्य में बैठते हैं, उनके आकर्षण से शनई शनई हमारा मंदिर मन जो है उधर की तरफ चलने लगता है धीरे धीरे। तो बस उसका धीरे धीरे झुकाव उधर हो जाता है उसका। अब उधर रस ले रहा है वो, असली रस तो वही है, परमात्मा रस है, रसो वही सा। और हम इस रस में मशगूल हो रहे हैं कि हमारे षट रस है ना ये सब, तो अब इसी में हम मस्त हैं अपने जो सांसारिक रस है उसमें। तो वो असली रस जो है वो धीरे धीरे हमें तभी प्राप्त होगा जब उसकी तरफ चले।
गुरुजी, जैसा कि आपने कहा कि ईश्वर सर्वत्र हैं, हर जगह विराजमान हैं, कण कण में वास करते हैं, फिर जीवन में इतनी परेशानियां, इतनी समस्याएं हर किसी के साथ चलती रहती हैं, क्यों?
निजकृत निजकृत है हमारी वो, जैसा आपने बोया है वैसे ही मिलेगा काटने के लिए।
जी।
तो वो परमात्मा किसी को न तो किसी को दंडित करते हैं, न किसी को वो बहुत कुछ देते ही है। वो तो परमात्मा के यहाँ तो बस वो परमात्मा तो दयालु है, सब कुछ है। लेकिन वो कहते हैं ना, परमात्मा के यहाँ न्याय है, ईश्वर के न्याय है परमात्मा के यहाँ, और गुरु के यहाँ दया है। परमात्मा के न्याय जो आप करेंगे वो आपको मिलेगा, जैसा आपने बोया है वैसे ही काटेंगे, सब कुछ है।
गुरुजी, लेकिन परमात्मा तो हमारे अंदर ही है।
हम्म? निश्चित रूप से अंदर है, लेकिन वो तो वाच कर रहा है कि आप क्या कर रहे हैं, तो अपने आप ही वो आप फल तो आपके पास पहुंचेगा।
परमात्मा तो हमारे अंदर ही है।
इसीलिए कहा है कि कर्म करो, लेकिन कर्म में ये संसार में रहो, मालिक बनकर नहीं, सेवक बनकर के संसार में रहो। तो वो हम मालिक बन जाते हैं, कर्म करते हैं, हम हम कर रहे हैं, कर्तापन है अपने। जब शनई शनई गुरु कृपा से दृष्टापन आता चला जाएगा तो हम उससे मुक्त हो जाएँगे, फिर वो संस्कार नहीं बनेंगे, कर्म करेंगे संस्कार बनेंगे, और फिर जो करता है वो भोगता है, करता है वो तो भोगता ही रहेगा।
गुरुजी, जो लोग जो लोग बुरे कर्म करते हैं उनके साथ समस्याएँ परेशानी आती है, लेकिन जो लोग अच्छे कर्म करते हैं, ईश्वर की आराधना साधना हर चीज करते हैं, उनके साथ भी समस्याएँ परेशानी आती हैं।
बहुत आती हैं, इसमें कोई शक नहीं है, क्योंकि उन्होंने पूर्व में किए थे एक। हम्म तो ज्यादा डिटेल में नहीं जाना चाहूँगा, सीधी बात यही है कि हमारे जो किए हुए हैं वो प्रारब्ध मिल रहे हमको।
पूर्व जन्म के कर्म इस जन्म में अगर उसके फल मिल रहे हैं तो क्या वाकई में पूर्व जन्म होता है?
जन्म में। जैसे कि आपने एक पेपर के लीफ पर आपने पूरा लिख लिया सब, उसके बाद में आप वो ब्रॉड फॉरवर्ड करते हैं उधर जा करके।
जी।
ऐसे ही इस जीवन में हम जो कुछ भी कर रहे हैं, क्रियमाण हैं जो कुछ है, तो वो संचित होते हैं हमारे जा करके। कुछ तो यहीं पर हम भुगत लेते हैं, कुछ संचित होते चले जाते हैं।
जी।
वो असल में होता क्या है, गीता में भी आप पढ़ते होंगे, उसमें यह है कि आत्मा जब एक शरीर को छोड़कर के दूसरे शरीर को प्राप्त होता है तो उस शरीर का जो कुछ भी मन सहित पाँचों ज्ञानेंद्रियाँ उसके साथ में जाती हैं और उस शरीर में प्रविष्ट हो जाती हैं। उसके जो कर्म के संस्कार जो थे, जो भी कर्म किए उस, वो ब्रॉड फॉरवर्ड इधर हो गए आकर के। हम नहीं जानते हैं कि हमने नहीं कुछ नहीं किया इस जीवन में, तो हम बहुत अच्छे हैं, सब कुछ है, तो वो सब इधर आकर के हमें सब आ जाते हैं सब कुछ। इस जीवन में हम कुछ नहीं कर रहे हैं, बड़े धर्मात्मा है, सब कुछ है, तो उधर कुछ हुआ था। तो वो होता कैसे, एक छोटी सी गाथा सुनाऊं आपको अगर समय हो तो।
जी।
भीष्म पितामह थे, सरसैया पर थे, भगवान कृष्ण आए थे, पांडव लोग थे, सब कुछ। वो कह रहे थे कृष्ण ये यातना मुझे क्यों भुगतनी पड़ रही है, इस जीवन में मैंने कुछ भी नहीं किया, मैं देख रहा हूं सब कुछ। कि पितामह आप अपने पीछे के जीवन देखिए, वो तो योगी पुरुष थे, उन्होंने कुछ पीछे के जन्मों की ओर भी देखा, मैंने ऐसा कुछ नहीं किया है। भगवान ने कहा और पीछे देखिए कि मेरी अब शक्ति नहीं है। उन्होंने कहा अच्छा हम मैं देता हूं शक्ति। उन्होंने पीछे के बहुत पुराने जन्म देखा कि एक जन्म में वो राजकुमार थे, घोड़े पर चढ़े हुए जा रहे थे, रास्ते में घोड़ा चला जा रहा था, एक दुमही पड़ी हुई थी रास्ते में, घोड़ा उसे देख करके बिदक रहा था, आगे नहीं बढ़ रहा था। तो उन्होंने देखा कि ये नहीं आगे बढ़ रहा है, तो उनके पास भाला था, उस भाले से उसको छेद दिया और उसे उठा करके भाले से और वहाँ पर फेंक दिया जहाँ पर ऐसे कांटेदार पौधे थे, जरबेरी वगैरह थी, उनमें जाकर के वो गिर गए। शनई शनई उस उनके कांटे उसको चुभते रहे, उसका खून निकलता रहा और इस तरह से वो मृत्यु को प्राप्त हुई।
तो उन्होंने कहा, ये तो मैंने ही किया था। एग्जैक्टली मैं वही तो भुगत रहा हूँ इस समय जाकर के, वही चीज़ मुझे मिल रही है आकर के। तो वो चीज़ जो है, जो हमारे पास्ट में हमने किया हुआ है, उस शरीर में, इसमें आकर के मिलेगा हमको। परमात्मा किसी को दुख नहीं देता है।
जी बिल्कुल गुरुजी। गुरुजी उदाहरण के माध्यम से आपने इतनी महत्वपूर्ण बातें बताई कि ईश्वर हर जगह विराजमान है, कण कण में वास करते हैं, हमारे अंदर भी विराजमान है। बस जरूरत है ध्यान लगाने की, जिज्ञासा अंदर होनी चाहिए, ईश्वर के दर्शन अपने आप ही हो जाएँगे। गुरुजी आपने इतनी महत्वपूर्ण बातें बताई, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
नमस्कार।
तो दर्शकों, आज के हमारे इस विशेष कार्यक्रम में इतना ही। मुझे दीजिए आज्ञा, नमस्कार।